पारशिवनी शहर के छत्रपति शिवाजी महाराज चौराहे पर आए दिन दुर्घटनाएं होती रहती हैं। वहीं गुरुवार की दोपहर शिवाजी महाराज चौराहे पर कोयले से लदे ट्रक के आगे के पहिए के नीचे मोटरसाइकिल सवार आने से मोटरसाइकिल सवार बुरी तरह घायल हो गया।
यह दर्दनाक घटना गुरुवार की दोपहर 12 बजे के आसपास हुई। पारशिवनी पुलिस विभाग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार रुद्रा ट्रांसपोर्ट का ट्रक क्रमांक M H forty B G seven three seven four Gonde गांव वाशरी से कोयला लादकर पारशिवनी होते हुए खापरखेड़ा प्लांट में जा रहा था। तभी पारशिवनी के शिवाजी महाराज चौराहे से खापरखेड़ा मार्ग की ओर कोयले से लदा ट्रक जा रहा था। तभी अचानक कोयले से लदे ट्रक के आगे के पहियों में हिवरा निवासी रंगलाल वासुदेव चौहान तहसील रामटेक उम्र उनचास मोटरसाइकिल क्रमांक M H forty B Q seven two one five truck की चपेट में आने से बुरी तरह घायल हुआ। जैसे यह घटना हुई, वह तमाम आने जाने वाले घटनास्थल की ओर दौड़ते हुए ट्रक चालक को रोकने की कोशिश की, पर तब तक ट्रक के पहियों के नीचे आने से मोटरसाइकिल सवार के दोनों पैर बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो चुके थे। वहीं मोटरसाइकिल सवार लहूलुहान हो चुका था। तुरंत इस घटना की जानकारी पारशिवनी पुलिस विभाग को दी गई। जैसे ही पुलिस विभाग को इस घटना की जानकारी मिली, तुरंत पारशिवनी पुलिस विभाग के कर्मचारी घटनास्थल पर दाखिल हुए। घायल अवस्था में रंगलाल को पारशिवनी के सरकारी अस्पताल में दाखिल किया गया, जहां डॉक्टरों ने उस पर इलाज किया। मोटरसाइकिल सवार गंभीर घायल होने से उसे तुरंत ही nagpur मेडिकल कॉलेज उपचार के लिए भेजा गया। इस घटना में ट्रक चालक दिनेश शंकर नागोसे उम्र 33 को पारशिवनी पुलिस ने गिरफ्तार कर उस पर नौ सौ उन्यासी, तीन सौ सैंतीस, तीन सौ अड़तीस सह कलम एक सौ चौरासी के तहत मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई पारशिवनी की पुलिस कर रही है। जबकि इस चौराहे से आने जाने वाले बड़े वाहन चालक अपने वाहन बड़ी तेज रफ्तार से गुजरते हैं, जिससे आए दिन यहां पर बड़ी दुर्घटना होने का खतरा मंडराता रहता है। बावजूद यहां ना तो यातायात पुलिस दिखाई देती है और ना ही किसी प्रकार की उचित व्यवस्था यहां पर की गई है। यातायात पुलिस यहां पर नहीं होने से वाहन चालकों में किसी प्रकार का भय नहीं होता, इसलिए इस चौराहे से रोजाना बड़ी तेजी से वाहनों का आवागमन होते रहता है। इस रास्ते से गुजरने वाले बड़े वाहन, जिसमें कोयला, रेत और खनिज सामग्री से भरे ट्रक लापरवाह तरीके से चलाने से यहां पर आए दिन दुर्घटनाएं की वारदात होती रहती है, इसलिए प्रशासन तुरंत इस ओर ध्यान देना जरूरी है, वरना इसी तरह की दुर्घटनाएं होने का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। पारशिवनी से INBCN NEWS के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।